नमस्कार, स्वागत है आपका प्रोफ़ेशनल एस्ट्रोलॉजी पर। मैं यश राज तिवारी आज आप सभी के समक्ष उपस्थित हुआ हूँ। छह सम राशियां, इवन नंबर की राशियां, यानी कि वृषभ राशि, कर्क राशि, कन्या राशि, वृश्चिक राशि, मकर राशि एवं मीन राशि के जातकों के लिए देवगुरु बृहस्पति का जो राशि परिवर्तन हुआ 1 मई 2024 को, उस विषय पर इन छह राशियों के जातकों के लिए कुछ खास चर्चा को करने के लिए, इन छह राशियों के जातक के लिए फर्स्ट ऑफ मई 2024 से लेकर के फोर्टीन्थ मई 2025 तक चंद्र राशि के आधार पर इस कार्यक्रम को देखिएगा। जो टाइम फ्रेम मैंने बताया, इस फ्रेम में आपके लिए विवाह के प्रबलतम योग बनने जा रहे हैं, संतान प्राप्ति के प्रबलतम योग बनने के लिए जा रहे हैं, या वो दंपत्ति जिनकी संतान नहीं हो पा रही थी और आईवीएफ के लिए वो आगे बढ़ना चाह रहे थे, उनके लिए ये वर्ष पूरा फर्स्ट ऑफ मई 2024 से फोर्टीन्थ मई 2025 तक बहुत अच्छी उपलब्धियों को लेकर के आ रहा है। यहाँ पर आपको आपके भाग्य का साथ मिलने जा रहा है। अब जब गोचर किसी चीज़ को प्रॉमिस कर रहा है, मेनली इसको चंद्र राशि के आधार पर देखना है, मैं दोबारा से इस चीज़ को बता देता हूँ। जब गोचर किसी चीज़ को प्रॉमिस कर रहा है तो पॉसिबिलिटीज़ अब इस बात की हैं कि वो चीज़ आपके जीवन काल में घटित होने वाली है। यदि दशा ने भी सपोर्ट कर दिया तो उसकी पॉसिबिलिटी जो है उस घटना के घटित होने की वो अप्रॉक्स 85 टू 90% हो जाएगी। ये इस बात की गारंटी होती है यदि गोचर के साथ में दशा भी किसी रिजल्ट को प्रॉमिस कर दे तो। अब जब गोचर से आपको लाभ देखने में मिल रहा है, कई बार क्या होता है कि उम्र बहुत ज़्यादा हो जाती है, विवाह नहीं हो पाता, दशाएं इत्यादि में नहीं मिलती, बट गोचर से जैसी पोजीशंस इन छह राशियों के लिए बनी है, ऐसी यदि गुरु की पोजीशन बनती है तो उनका विवाह भी इस समय पे होता हुआ देखा गया है। आज का ये जो वीडियो मेनली होने वाला है ये किसी चीज़ की प्रेडिक्शन को लेकर के नहीं है, ये मेनली उपाय बेस्ड वीडियो है कि इस राशि के जातक, इन छह राशियों के जातक अपनी अपनी समस्या के हिसाब से इस गोचर काल के दौरान कुछ उपायों को करें ताकि इस वर्ष में ये जो फ्रेम मैंने बताया, इस टाइम फ्रेम में जिनका विवाह नहीं हुआ है, जो विवाह के इच्छुक है उनका विवाह हो जाए, जिनको संतान की प्राप्ति नहीं है उनको संतान की प्राप्ति हो जाए, और जो आईवीएफ के लिए प्रयासरत हैं तो वो अपना प्रयास तो करेंगे ही, साथ ही साथ ज्योतिषीय उपाय भी करें ताकि उनके प्रयासों में एक देवीय कृपा की सहायता उनको देखने में मिले। तो जो मैं बताने जा रहा हूँ उसको ध्यान से सुनिएगा, साथ ही साथ आप नोट कर लीजिए। ऐसा नहीं है कि इन विषय पर मैंने पहले नहीं बताया है, इन विषय पर भी मैं पहले वीडियो लेकर के आप सभी के समक्ष उपस्थित हुआ हूँ, नवरात्रि इत्यादि पर मैं उपस्थित होता रहा हूँ, बट मेनली गुरु का राशि परिवर्तन जो हुआ है ये योगों को लेकर के आ रहा है। गोचर के आधार पर इन तीनों ही चीजों के योग, संतान के, आईवीएफ के थ्रू संतान प्राप्ति के और विवाह के योग बन रहे हैं। तो इस योग को और स्ट्रेंथ पावर देने के लिए आप इन उपायों को अवश्य ही कर लीजिएगा। जो पहला उपाय है वो सभी के लिए कॉमन है, युवक और युवतियां इन दोनों के लिए ही है, मैं बता रहा हूं, आप इनको करें। यदि आपका विवाह नहीं हुआ है तो इन उपायों को करें। सबसे पहले तो गुरुवार के दिन का संभव हो तो व्रत कर लें आप, विवाह का संकल्प लेकर के। गुरुवार के दिन जल में एक चुटकी हल्दी डाल करके स्नान करना आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होगा। साथ ही साथ यदि आप पुरुष हैं स्क्रीन पर आपको मंत्र दिखेगा, पत्नी मनोरमाम देही मनोव्रतानुसारणीम तारणीम दुर्ग संसार सागर कुलोद्भवाम। शुक्रवार से प्रारंभ करके नित्य इस मंत्र का एक माला जाप करें और जो नवरात्रि आती है तो तीन माला जाप करें। यदि आप युवती हैं, आपका विवाह नहीं हो पा रहा है, स्क्रीन पर आपको मंत्र देखने में मिल जाएगा, कात्यायनी महामाय महायोगिन्यधीश्वरी नंद गोपसुतम देवी पतित में कुरुते नमः। इस मंत्र का जाप आप गुरुवार से प्रारंभ करके नित्य एक माला करें और नवरात्रि के समय पर तीन माला जाप करें। यदि आपने इन तीनों उपायों को साथ में कर लिया इस गोचर काल में, तो आप अचंभित हो जाएंगे कि 98% आपके विवाह होने की पॉसिबिलिटी इस वर्ष में बन जाएगी। बस हाँ, कंडीशन है कि दशाओं में भी योग होने चाहिए। गोचर के हिसाब से योग तो बन ही रहे हैं, किसी भी तरह का व्यवधान आ रहा था, इन उपायों को करके आपको बहुत हद तक लाभ देखने में मिलेगा और आपकी जो इच्छा है विवाह होने की वो पूर्ण हो जाएगी। इसके बाद में वो नव दंपतियां जिनको संतान नहीं हो रही थी, वो लोग भी संतान गोपाल मंत्र स्क्रीन पर आ जाएगा। इस मंत्र का पति पत्नी दोनों, क्योंकि दोनों को ही संतान चाहिए है, गुरुवार से प्रारंभ करके नित्य इस मंत्र का एक माला जाप करें। आप सुबह भी कर सकते हैं, सायंकाल भी कर सकते हैं। साथ ही साथ आप दोनों भी गुरुवार के दिन का यदि व्रत करते हैं और भगवान से प्रार्थना करते हैं, संकल्प लेकर के संतान की प्राप्ति का यदि आप व्रत करते हैं, तो ये उपाय करना भी आपके लिए इस गोचर काल में काफ़ी बेनिफिशियल होगा। जो आईवीएफ की तरफ जाना चाह रहे हैं उनके लिए भी यही उपाय है। इस उपाय को यदि वो करते हैं तो अच्छा होगा। साथ ही साथ प्रदोष काल में, जो प्रदोष का समय होता है, उस समय पर जो प्रदोष का दिन होता है, प्रदोष काल में शिव जी का अभिषेक केसर मिश्रित दुग्ध से किया जाए एवं व्रत रखते हुए एवं शिव जी से प्रार्थना की जाए संतान प्राप्ति की, तो ये उपाय भी करना आपके लिए काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल होगा। और अगर संभव हो तो आप भागवत कथा भी करा सकते हैं, ये उपाय करना भी आपके लिए काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल होगा। तो मूलतः ये वीडियो इन छह राशियों के जातकों के लिए ही था। आशा करता हूँ इन छह राशि के जातक मेरे द्वारा बनाए गए इस वीडियो से संतुष्ट होंगे। यदि आप इस कार्यक्रम को देखते हैं और इस कार्यक्रम के माध्यम से आपका कुछ भी लाभ होता है तो आप इस वीडियो को लाइक करें, साथ ही साथ इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि इन फ्यूचर जो भी कंटेंट मेरे द्वारा इस चैनल पर अपलोड किया जाता है उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। यदि इस कार्यक्रम के माध्यम से आपका कुछ भी लाभ होता है तो आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ में शेयर करें ताकि और भी लोगों का लाभ हो और उसका माध्यम आप बने। आज के इस कार्यक्रम में बस इतना ही रखते हैं। नमस्कार।